हेलो फ्रेंड्स, मैं निर्मला शर्मा, स्वागत है आपका। फ्रेंड्स, अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिएगा, उसमें हमने माहेश्वर सूत्र के बारे में पढ़ा था। आज हम माहेश्वर सूत्र के आगे का भाग है वर्ण विचार। माहेश्वर सूत्र में संस्कृत की संपूर्ण वर्णमालाएं सम्मिलित है, वर्णमाला सम्मिलित है, जबकि ये वर्ण विचार है, इसमें इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि वर्ण तीन प्रकार के होते हैं, अच या स्वर, हल या व्यंजन और अयोगवाह है। अगर आपसे क्वेश्चन में, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि कितने प्रकार के वर्ण होते हैं, तो वर्ण तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? स्वर, व्यंजन और अयोगवाह है। देखो, स्वर कौन से होते हैं? स्वयं राजन्ते इति स्वरः, जो किसी बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं वो स्वर होते हैं। व्यजन्ते स्वर विशेषण इति व्यंजनम, जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं वो क्या होते हैं? वो व्यंजन होते हैं। अयोगवाह क्या होते हैं? जो ना तो स्वर होते हैं, ना अच ना हल, जो ना तो स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन होते हैं। आगे देखो, स्वरों को कितने भागों में बांटा गया है। ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार आता है और बार-बार अलग-अलग तरीके से ये पूछा जाता है। देखिए, अगर आपसे ये पूछा जाए कि माहेश्वर सूत्र के अनुसार कितने होते हैं, तब तो नौ होते हैं। कौन-कौन से? ए, ई, उ, ऋ, ऋ, ए, ओ, ऐ और औ। कितने होते हैं? ये नौ सूत्र होते हैं, अच प्रत्याहार में आते हैं। ये नौ सूत्र किसमें आते हैं? अच प्रत्याहार में। तो माहेश्वर सूत्र के अनुसार नौ स्वर होते हैं और पाणिनीय शिक्षा अनुसार, पाणिनीय शिक्षा के अनुसार होते हैं इक्कीस। वो इक्कीस कैसे होते हैं ये हम आगे देखेंगे। और बाईस कब मानते हैं इसको? जब प्लुत लृ को, प्लुत लृ को मान लिया, गिन लिया जाता है तो इसमें बाईस हो जाते हैं। अदरवाइज आपको पूछा जाए पाणिनीय शिक्षा के अनुसार स्वर कितने होते हैं तो इक्कीस होते हैं। अचवो सूत्र से, अचवो का मतलब क्या होता है? ए, ई, उ और री, इनका दीर्घ रूप, जैसे ए का होगा आ, ई का होगा बड़ी ई, उ फिर री, बड़ी री, ऐसे लिखते हैं बड़ी री, ठीक है। तो इस सूत्र से इनका दीर्घ रूप, जो ह्रस्व स्वर है उनका दीर्घ रूप धारण कर लिया जाता है। इसलिए अछो सूत्र से अगर माना जाए तो तेरह होते हैं और टोटल अगर स्वर पूछे जाएं तो टोटल स्वर होते हैं तेरह। एक बार आप दोबारा समझिए। देखिए, अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि माहेश्वर सूत्र के अनुसार कितने स्वर होते हैं, तब आंसर आएगा नौ।
फिर है, यदि पाणिनीय शिक्षा अनुसार आपसे पूछा जाए कि पाणिनीय शिक्षा के अनुसार कितने स्वर होते हैं तो 21 या 22, या तो 21 ऑप्शन में होंगे या 22। अगर अगर दोनों ऑप्शन में होंगे तो दोनों सही होंगे। फिर आएंगे टोटल स्वर कितने होते हैं, तो टोटल स्वर तेरह होते हैं। और अच्वो सूत्र से कितने स्वर होते हैं, तो भी तेरह ही होते हैं। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि स्वर के भेद कितने होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं स्वर। अब हम स्वरों के बारे में पढ़ते हैं। स्वर स्वयं राजन्ते इति स्वरः, स्वरति इति स्वरः, अर्थात वर्ण जो बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से उच्चारित किए जा सकते हो अथवा स्वयं उच्चारित ध्वनियों को स्वर कहते हैं। इसमें किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, वो स्वर होते हैं। फिर है अच्वो सूत्र के अनुसार प्रारंभिक चार ह्रस्व वर्णों ए, ए, ई, उ और री के दीर्घ रूप को धारण कर लिया जाता है तो इनकी संख्या तेरह हो जाती है, नौ प्लस चार। फिर है <clears throat> नोट, सामान्य संस्कृत भाषा में इस प्रकार तेरह स्वर होते हैं। अगर अच्वो सूत्र से पूछे तो भी तेरह और सामान्य रूप से पूछे तो भी तेरह ही स्वर माने जाएंगे। अब है पाणिनीय शिक्षा अनुसार, पाणिनीय शिक्षा के अनुसार बाईस स्वर होते हैं। वो बाईस कौन-कौन से होते हैं? इक्कीस होते हैं या बाईस होते हैं? दोनों ऑप्शन में आएंगे आपके, ऐसे आएंगे इक्कीस या बाईस। अगर अलग-अलग आएंगे तो उभव आएगा, अलग-अलग आएंगे तो क्या आएगा? उभव, दोनों। फिर देखो ये जो इक्कीस या बाईस जो होते हैं वो कैसे होते हैं? इसमें रिस, इनको तीन भागों में बांटा गया है, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। ह्रस्व में आएंगे ए, ई, उ, री, री, ये पांच होते हैं। और दीर्घ में आएंगे आ, ई, उ, री, ए, ओ, आई, औ, ये होते हैं आठ। और प्लुत जो दीर्घ है इनको ही, इनके ऊपर ये मात्रा आ जाती है, वो होते हैं प्लुत। देखिए यहाँ मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहूँगी कि प्लुत क्या होते हैं। जैसे हम किसी को दूर से बुलाते हैं, है ना, दूर से अगर किसी को बुलाना होता है, जैसे आगच्छ कृष्ण, यहाँ आएगा प्लुत। जोर से आ, दूर से किसी को बुलाना होता है तो आगच्छ कृष्ण ऐसे जोर से हम बोलते हैं तो वो होते हैं प्लुत। तो प्लुत भी आठ होते हैं, तो टोटल मिला के कितने हो गए? इक्कीस। देखो इसमें अगर प्लुत री को और जोड़ लिया जाए तो बाईस हो जाते हैं, अन्यथा इक्कीस ही रहते हैं। इसलिए पाणिनीय शिक्षा अनुसार स्वर होते हैं इक्कीस या बाईस।
स्वरों का वर्गीकरण। अब स्वरों का कितने भागों में बांटा जाता है वो देखते हैं। स्वर सामान्य, स्वर को सामान्य रूप से मात्रा के आधार पर, मात्रा के आधार पर स्वर तीन प्रकार के माने जाते हैं। जैसे एक मात्रो भवेत् ह्रस्वः, द्विमात्रो दीर्घमुच्यते, त्रिमात्रस्तु प्लुतो ज्ञेयो व्यंजनम च अर्धमात्रकम। अर्थात एक मात्र को भवेत ह्रस्व, एक मात्रा वाला शब्द होता है, स्वर होता है ह्रस्व। द्विमात्रो दीर्घम उच्यते, दो मात्रा वाला होता है दीर्घ। त्रिमात्रस्तु प्लुत, प्लुतो गेयो, और तीन मात्रा वाला, इनके ऊपर तीन लगा हुआ होता है ना ऐसे ए आ, है ना, वे वो होता है प्लुत। अर्धमात्रकम व्यंजनम, जो आधी मात्रा वाला होता है वो व्यंजन होता है। कैसे? जैसे हम देखते हैं क प्लस ए, इसमें अगर ए नहीं मिला है तो ये क्या है? व्यंजन है। अर्थात एक मात्रा वाला स्वर ह्रस्व, दो मात्रा वाला दीर्घ तथा तीन मात्रा वाला वर्ण प्लुत जानना चाहिए तथा अर्ध मात्रा स्वर रहित वाला वर्ण व्यंजन होता है। ह्रस्वादि इन स्वरों को फिर देखो इनका पुनः ह्रस्व आदि ह्रस्व दीर्घ प्लुत इन स्वरों को पुनः उदात्त, अनुदात्त और स्वरित के भेदों से पुनः तीन तीन भागों में विभाजित किया जाता है। जैसे उदात्त किसे कहेंगे? उच्चैरुदात्त। ये उच्चैरुदात्त देखो इसका संधि विच्छेद करके देखते हैं हम। उच्चै प्लस उदात्त, उदात्त, ठीक है। तो यहाँ पे विसर्ग का क्या बना है? र बना है, अर्थात इसमें कौन सी संधि है? रुत्व संधि मानी जाएगी। ताल्वादिषु सभागेषु स्थानेषु ऊर्ध्व भागे निष्पन्नो अज अनुदात संज्ञः स्यात्। अर्थात तालु आदि उच्चारण स्थानों में ऊपरी भाग से उच्चारित किया जाने वाला स्वर उदात्त कहलाता है अथवा ऊंची ध्वनि में किया जाने वाला स्वर उदात्त स्वर कहलाता है। फिर है अनुदात, निश्चयी अनुदात, निश्चय ही अनुदात, वही रुत्व संधि इसमें होगी। ताल्वादिषु सभागेषु अधोभागो निष्पन्नो अच अनुदात संज्ञः स्यात्। अच प्लस अनुदात, अच प्लस अनुदात। यहाँ पे च का क्या बना है? जय बना है। प्रथम वर्ण के स्थान पे तीसरा वर्ण आया है, अर्थात इसमें जसत्व संधि होगी। अर्थात तालु आदि सु उच्चारण स्थानों के निम्न भाग से उच्चारित स्वरों को अनुदात संज्ञा होती है। फिर है स्वरित, समाहार है स्वरित, दोनों के बीच का भाग, जैसे उदात्त तो ऊपर वाले भाग से बोला जाता है, अनुदात नीचे वाले भाग से बोला जाता है। इसी प्रकार जो स्वरित है वो समाहार है स्वरित, ना ऊपर वाले और नीचे वाले के बीच में जो मध्य भाग है उससे उच्चारित किया जाने वाला स्वर अनु स्वरित होता है। आगे देखो, उदात्तो अनुदातो वर्ण धर्मो समाहियते स्वरिति संज्ञा स्यात्। उदात्त और अनुदात के जो समाहार से युक्त है, उनके मध्य भाग में जो उच्चारित होने वाला है वो स्वरित स्वर होता है। अर्थात तालु आदि उच्चारण स्थानों के मध्य भाग से उच्चारित स्वर स्वरित संज्ञक कहलाते हैं। नोट, स्वरों के उदात्त आदि भेदों का प्रयोग वैदिक संस्कृत में मंत्रोच्चारण या वेद पाठ करते समय हस्त स्वर के रूप में किया जाता था, अभी भी किया जाता है। स्वरों के उदात्त आदि भेदों को पुनः अनुनासिक और अनअनुनासिक, अनुनासिक और अनअनुनासिक। देखो, सबसे पहले स्वरों को तीन भागों में बांटा गया था, ह्रस्व है ना, दीर्घ और प्लुत। फिर उनको तीन तीन भागों में बांटा गया था, कौन कौन सा? उदात्त, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। ठीक है, अब आगे हम इसको डायग्राम में भी समझेंगे। अब इनको दो दो भागों में और बांटा गया है, अनुनासिक और अनअनुनासिक। अनुनासिक का मतलब क्या होता है? जिनका उच्चारण नाक से किया जाता है, नासिका से किया जाता है वो। और अनअनुनासिक कौन सा होता है? जिनका उच्चारण नासिका से नहीं, मुख से किया जाता है। अनुनासिक वर्णों का मुख और नासिका से किया जाता है और अनअनुनासिक वर्णों का उच्चारण किससे किया जाता है? मुख से। इनको पुनः दो दो भागों में विभाजित किया गया है। अनुनासिक, मुख नासिका वचनो अनुनासिक है, मुख सहित नासिका मुख सहित नासिकयोः उच्चारण उच्चार्यमाणो वर्णो अनुनासिक संज्ञा स्यात्। अर्थात जब किसी वर्ण को उच्चारण करते समय प्राणवायु मुख व नासिका दोनों से बाहर आती है तो उन्हें अनुनासिक वर्ण कहते हैं। जैसे अनुनासिक वर्ण, एक बार एक क्वेश्चन भी आया था कि अनुनासिक वर्ण टोटल होते कितने हैं? ये पांच वर्ण होते हैं अनुनासिक वर्ण, य, म, ग, ण, न। ये माहेश्वर सूत्रों में भी आते हैं। अनुनासिक वर्ण, जब किसी वर्ण को उच्चारण करते समय वायु केवल मुख के द्वारा बाहर निकलती है, उन्हें अन अनुनासिक उन्हें अन अनुनासिक या निरनुनासिक वर्ण कहते हैं, जैसे ए, आ, ख, क, च आदि। स्वर के भेद चक्र। अब देखो, अभी हमने जो भी पढ़ा उनको एक डायग्राम के माध्यम से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। आई होप कि आपको ज़रूर समझ में आएगा। पहले हमने पढ़ा स्वर कितने प्रकार के होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत, ठीक है। फिर उनको तीन भागों में बांटा, उदात्त, अनुदात और स्वरित। दीर्घ को भी तीन, उदात्त, अनुदात और स्वरित। प्लुत को भी तीन भागों में, उदात्त, अनुदात और स्वरित। फिर इनको दो दो भागों में, अनुनासिक, अन अनुनासिक, अनुनासिक, अन अनुनासिक। तो ये कितने हो गए? छः। फिर ये भी हो गए छः और ये भी हो गए छः। अब जो ह्रस्व वर्ण है इनका दीर्घ भी बनता है, जैसे ए है, ए का दीर्घ क्या बनेगा? आ। तो ये ह्रस्व जितने भी वर्ण है पांच, ए, ई, उ, री, री, री को नहीं मानेंगे, री। इनका क्या होता है, इन सब में काउंट होगा तो छः अट्ठारह भेद इनके हो जाएंगे। दीर्घ है वो उनका प्लुत बन सकता है तो इनके बारह बारह भेद होंगे। क्यों? क्योंकि उनमें ह्रस्व नहीं होता है। देखिए स्वर ए, ई, उ, री, इनके कितने भेद होंगे? अट्ठारह। उदात्त आदि के अनुसार इनके अट्ठारह भेद होंगे। री के कितने भेद होंगे? बारह भेद होंगे। ए, ओ, ऐ, औ इनके कितने होंगे? बारह है। कारण क्या है? री को, री में क्या होता है? दीर्घ का अभाव होता है। फिर ए, ओ, औ इनमें ह्रस्व का अभाव होता है और री में क्या होता है? दीर्घ का अभाव होता है। कभी भी संस्कृत में री को बड़ा कहीं नहीं देखा है हमने, इसलिए इनके जो दीर्घ रूप होता है इनका दीर्घ दीर्घ रूप भी बन जाएगा, इनका प्लुत भी बन जाएगा, ठीक है। इस प्रकार इनके अट्ठारह भेद हो जाएंगे। और ये जो ए, ए, ओ, आई, औ, ये जो है इनका ह्रस्व नहीं होता, इसलिए इनके बारह भेद होते हैं।
फिर एक सूत्र आता है, रील री वर्णयो मिथः सावर्ण्यम वाच्यम, अर्थात री तथा री वर्णों की सवर्ण संज्ञा होती है। हमने ऊपर देखा कि री के कितने भेद होते हैं, री के बारह भेद होते हैं और री के कितने भेद होते हैं, री के अट्ठारह भेद होते हैं। तो टोटल कितने हो गए, तीस भेद। ठीक है, तो ये जो अगर एग्ज़ाम में आपसे आगे हम प्रश्न करेंगे कि किस प्रकार इनको करना है, देखो मैंने यहाँ पे हर प्रकार से समझाने की कोशिश की है आपको। री री वर्ण से कति भेदा, ऑप्शन के आधार पर आंसर होंगे। ऑप्शन ए तेरह, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी दस। अगर इसमें बारह और तीस दोनों ऑप्शन में है तो हमें तीस पहले सही करना है। फिर है री वर्ण से कति भेदा, यहाँ पे तीस ऑप्शन में नहीं है तो री के कितने भेद हो जाएंगे, बारह भेद हो जाएंगे। फिर है री वर्ण से कति भेदा, तो री वर्ण में यहाँ पे तीस ऑप्शन है तो यहाँ पे तीस सही हो जाएगा। फिर है री वर्ण से कति भेदा, यहाँ पे तीस ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पे अट्ठारह सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज हमने ये वर्ण विचार में पहला स्वर हमने पूरा डिटेल से देख लिया। अगर आपको स्वर में ये सब याद हो जाते हैं तो इसके अलावा आपको और कहीं से स्वरों के बारे में कुछ पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में हम व्यंजन के बारे में पढ़ेंगे, फिर व्यंजन और इनके उच्चारण स्थान देखेंगे। आई होप कि आपको समझ में आया। अगर समझ में आया तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।